नमस्कार दोस्तों, जब हमें पाचन तंत्र से संबंधित अगर किसी प्रकार की कोई समस्या होती है तो डॉक्टर जो है हमें कभी-कभी एंडोस्कोपी करने की सलाह देते हैं। तो आज हम लोग इस वीडियो में जानेंगे कि एंडोस्कोपी क्या है और एंडोस्कोपी क्यों किया जाता है और कैसे किया जाता है और इसका जो है कितने का होता है एंडोस्कोपी टेस्ट और इसका रिपोर्ट हमें कैसे समझना है। तो पहले हम लोग जानते हैं कि एंडोस्कोपी क्या है। तो दोस्तों एंडोस्कोपी जो है ये एक प्रकार का मेडिकल टेस्ट है या मेडिकल प्रोसीजर बोलिए जो है, जिसमें जो है पाचन तंत्र के जो इंटरनल ऑर्गन होता है उसमें उसका जो है जांच किया जाता है। यानी कि जो हमारा जो अपर डाइजेस्टिव सिस्टम होगा उसके जो इंटरनल ऑर्गन होते हैं, जैसे एसोफेगस हो गया या स्टमक हो गया या पेनक्रियाज स्मॉल इंटेस्टाइन हो गया, तो उसमें जो है उसका जो है जांच किया जाता है कि जो इंटरनल ऑर्गन है हमारा सही है या नहीं है, या उसी उसमें किसी प्रकार का कोई जो है स्वेलिंग या जो है कि जो है किसी प्रकार की कोई खराबी है या नहीं है। तो इसमें जो है क्या होता है कि एक इंडोस्कोप नाम का एक डिवाइस होता है जिसका उपयोग करके जो है इसमें हमारे जो इंटरनल ऑर्गन होता है उसका जो है जांच किया जाता है। अब इंडोस्कोप क्या होता है, तो ये जो इंडोस्कोप होता है जो हमारे मुंह के थ्रू अंदर डाला जाता है, जिसमें जो क्या होता है कि एक पतली लचीली ट्यूब होती है जिसके जो है एक छोर पे कैमरा और लाइट लगा रहता है और फिर उसको मुंह के थ्रू अंदर डाला जाता है, यानी कि जिस थ्रू से हम खाना खाते हैं उस रास्ते से हमारे जो है स्टमक में डाला जाता है। फिर हमारा जो है वो जो इंडोस्कोप होता है जिसके अंदर लाइट और कैमरा लगा होता है, तो वो जो हमारे जो इंटरनल ऑर्गन होते हैं डाइजेस्टिव सिस्टम का, तो उसका जो इमेज होता है वो एक कंप्यूटर पर दिखाई देता है, जिससे डॉक्टर उसको जो है एनालिसिस करते हैं देख के कि उसमें अंदर कोई समस्या है या नहीं है। तो जो इंडोस्कोपी टेस्ट होता है किस किस को करवाया जाता है, तो बेसिकली जो है एंडोस्कोपी जो टेस्ट होता है वो जो गैस्ट्रो के जो डॉक्टर होते हैं वो इस टेस्ट को परफॉर्म करते हैं। और जो है अगर किसी व्यक्ति को मान लीजिए कि बार बार उल्टी हो रहा है और उल्टी के साथ जो है खून आ रहा है या किसी प्रकार बहुत दिनों से जो है किसी को एसिडिटी है या गैस की समस्या रहती है, दवाई खाने से भी ठीक नहीं होता है, या किसी को जो है पेट में बहुत तेज़ दर्द होता है या जलन रहता है जो दवाई खाने से भी ठीक नहीं रहता है या बार बार दवाई लेना पड़ता है, हाँ, या उल्टी के साथ खून आ रहा है या खाने की नली में जो है दर्द है या जलन जैसा होता है, हाँ, या किसी प्रकार की छोटी आंत में किसी प्रकार की कोई समस्या है या और भी जैसे पाचन से संबंधित अगर किसी प्रकार की कोई समस्या हो तो जो है गैस्ट्रो के जो डॉक्टर होते हैं वो एंडोस्कोपी करते हैं और एंडोस्कोपी करने की वो सलाह देते हैं इन सब सारे लक्षणों में। वो एंडोस्कोपी टेस्ट जो है वो कैसे किया जाता है, तो इसमें क्या होता है कि एक डिवाइस होता है जिसको हम इंडोस्कोप बोलते हैं। तो इसमें जो है इंडोस इंडोस्कोप को मुंह के जरिए गले के अंदर डाला जाता है जिसके अंदर लाइट और कैमरा लगा होता है। फिर जो है उस लाइट और कैमरे से जो है कंप्यूटर पर जो है इंटरनल ऑर्गन का जो इमेज देखा जाता है। और इस प्रोसीजर में जो है पेशेंट को जो है बेहोश नहीं किया जाता है, लोकल एनेस्थीसिया दिया जाता है और जो सिर्फ गले का जो एरिया होता है जो जहाँ पर जिसके थ्रू पाइप डालते हैं उस एरिया को सुन किया जाता है। और कभी-कभी पेशेंट को जो है अगर कोई सीरियस होता है, किसी को ज़्यादा डर लग रहा है तो उसको जो है बेहोश भी किया जाता है और एक सेडेटिव सीडेटिव जो है होता है वो यूज किया जाता है, जिससे पेशेंट को जो है जो है माइंड जो है वो डीएक्टिवेट हो जाता है, यानी कि पेशेंट तो होश में रहता है लेकिन उसको पता नहीं चल रहा है कि उसको क्या हो रहा है। और इस प्रोसीजर में जो लगभग लगभग आपको एक से दो घंटे का समय लगता है। और इसमें जो है आपको बिल्कुल खाली पेट होना चाहिए, यानी कि आपको पाँच से छः घंटे का बिल्कुल खाली पेट होना चाहिए तभी ये टेस्ट होता है। और ये इस टेस्ट का जो प्राइस होता है वो हॉस्पिटल वाइज चेंज हो सकता है, जैसे चार हज़ार से लेकर के और सात हज़ार तक का भी ये टेस्ट होता है। तो ये हॉस्पिटल वाइज जो है चेंज हो सकता है। तो हर एक हॉस्पिटल में ये टेस्ट नहीं होता है, जैसे जो अच्छे हॉस्पिटल बड़े हॉस्पिटल होते हैं वहाँ पर ये टेस्ट होता है और सिर्फ जो गैस्ट्रो के जो डॉक्टर होते हैं वही इस टेस्ट को परफॉर्म करते हैं। उसके बाद जो रिपोर्ट जो है आपका वो चौबीस से अड़तालीस घंटे में आपको मिल जाएगा। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिए। धन्यवाद दोस्तों।